सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए गरुश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफरिश एपिसोड में और लेक्या हैं आपके लिए बहुती कमाल की टेक्नियूस तो चले शुरू करते हैं दिस वीडियो इस ब्रॉट टू यू बाई फोन रेस्क्यू चेक्ट डिस्क्रिप्शन फोर मोर इंफॉर्मेशन कुछ हम स्पेशल प्लान कर सकते हैं अब इस बात पर तो एक लाइक बनता है दूसरों पहला अपड़ीड है वो निकल के आता है यहां पर निसान की तरफ से जाए बहुत कुछ क्रेजी आइडिया सोच रहा है कि आपकी चपलों में अगर लगा दे हम सेल्फ पार्किंग ट कर रहे हैं और क्या पता है होटेल्स वगर में ठीक से काम में ले पाएं मतलब कंसर बड़ा यूनीक सा है देखते हैं क्या पता हम फ्यूचर में कभी चपलों को भी सेल्फ पार्क कर पाएंगे तो दूसरों अगला अपड़ीड है वो निकल के आता है वे वन प्लस 5 के बार जहां पर अभी बैटरी जो है वो डैश चार्जिंग को भी सपोर्ट कर रहे हैं बड़े आराम से लेकिन गैरंटी तो भाईया मिलेगी नहीं यहां पर अगला अपड़ीड है यहां पर रेडियेशन सेंसर को लेके और यहां पर भी काम चल रहा है ग्रिफीन बेस सब्सक्राइब कर रहे हैं लेवल्स हालां कि फिलहाल यह काम करता है सिर्फ 92 GHz पर लेकिन आगए चलके हम इसको वाइड वराइटी दोस्तों के लिए तो यह एक अच्छी बात है कि रेडियेशन को में इसको नाम होता है वह होता है बोलो मीटर लेकिन आपको बता दूं कि वह यह जो मार्टी मिलते हैं वो रेडियेशन वाले वो स्टिकर फोन के बीचे लगाओ और क्या वोलेंगे कैंसर कम कर लो यह वगरा तरकी जो सारी वकवास है उनसे बचके रहो वह एक अलग बात है वो रेडियेशन जो है वो आपको लूटने के लिए यह तो नॉर्मल र प्रेसिंग था 20-22 की रेंज के असपास तो वो शायद एक गलक्सी S7 हो सकता है अगर आप ले सकते हो दो साल बनाना सैमसंग फोन तो यह एक अच्छी डील साबित हो सकता है शायद दूसरों अपडेट है वो निगल गया था यहाँ पेस एक्स के फैलकन हेवी रॉकिट को लेके और यहाँ वह यहाँ लाँच हो गया आज कंप्लीटले सक्सेस्फुल यह पेलोड था टेसला की रोडस्टर कार वो पहुंच गई है उपर अंतरिक्ष में तो मतलब यहाँ पर शुरुआत तो हो चुकि है अब शायद स्पेसेक्स को और थेजी से काम करना पड़ेग कि हम एक चुले मार्स पर कब जाएंगे वहाँ पर क्या चीज़े बनना शुरू होंगी कैसे होंगी तो क्या पता हमको आगे फुचर में और भी इंट्रेसिंग अपडेट जटने को मिलते रहें दोसरों अगले अपडेट निकल गयाता है वह यहाँ पर एप्पल की तरफ स जो आपको परफॉमेंस बिल रही है कहीं वो स्लो तो नहीं है वगरे वगरे तो यह अच्छी बात है एपल ने जो कहता प्रॉमिस वो आने वाला है शायद बहुत जल्दी सभी डिवाइसिस में जिसके बाद में जो यूजर्स इनके पुराने आइफोन से वह एटलिस चू पर आया गया तो मतलब यहीं चलता है तो आजकल जो साइबर अटेक्स होते हैं लगला कंट्रीज पर तो यह बहुत एक रिस्की सी बात है अब ऐसे वे रशीन हैकर्स तो बहुत फेमस हैं और यह यूएस के कुछ सीक्रेट को निकाल रहे थे यह अपडेट से बालूम चला आप डिरेक्ली फ्लाइट्स या फिर होटेल्स वगरे बुक कर सकते हैं अगर आप सर्च करते हैं किसी वाकेशन के बारे में तो यहां फिर्ट्ली गूगल के सर्च पेड़ से ही आपने वूटिक्स कंप्लीट कर सकते हैं तो यह एक अच्छी बात है लेकिन ऐसे भी आप फ तरह तरह की चीज़ें लेके आ सकते हैं अपने स्क्रीन के अंदर सामने और बाद हमें फोटो क्लिक कर सकते हैं बहुत हैं इंट्रस्टिंग तरीके से अगला अप्डेट निकल के आता है वो है चाइना की दीदी को लेके और यहां पर जो दुस्तों दीदी है बहुत ही एक नया प्लाइन जहां पर बात करते हैं इलेक्ट्रिक कार्स की शेरिंग की मतलब जैसे उस तो होता है बाइक शेरिंग तो वैसे ही इलेक्ट्रिक कार्स की शेरिंग जैसा कंसेप्ट है जहां पर आप जो है वो कार एक जिगे से पिक कर सकते है अपना काम कर सकता है complete उसको बड़े तरीके से रॉल आउट कर पाएं, अभी जो आटो एक्सपो मतलब चल रहा है और उसके अंदर शायद हम गुच मेजर अनॉंस्मेंट भी दिखने को मिल सकते हैं, अगला अगला अपडेट ही कल गाता है, वो है डेल के XPS 13 लापटाप को लेके, ये इंडिया में अभी लॉंच कर दिया गया है, जो प्राइस है वो शुरू होती है, 94,790 रुपीज से, यहां पर आपको मिलता है Core i5 वेरियंट Full HD स्क्रीन के साथ में, इसके लावे यहां पर Core i7 भी है, Full HD वाला, और यहां पर Core i7 है, 4K वाला, जो की जाता है, अल्मूस्ट 1,60,000 के आसपास प् गंटे, अब ही आपके करन्ट लाप्टॉप की बैटरी से क्या आप सेटिस्वाइड हो, मुझे बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में, वैसे मैं सेटिस्वाइड हूं मेरे लाप्टॉप की बैटरी से, अगला अपडेट निकल का आता है, वो है यह यहां पर एक और जो च को ही Redmi Note 5 का नाम देके इंडिया में लाँच करने वाला है, तो शायद phone दोस्तों वही सेम सेम साही हो सकता है, तो आप ज़्यादा अपने expectations को उपर मत बढ़ाओ Xiaomi से कि भाया यह आएगा, वो आएगा, क्योंकि most probably यही होने वाला है कि Redmi 5 Plus है, उसी का नाम बदलेंगे Redmi Note 5 करक के इंडिया में लाँच कर देंगे, अभी देखते हैं exactly क्या होता है, 14th February को कुछ अच्छा काम कर सकता है क्या, विकॉज यहाँ पर एक और रिमरी कहते है कि जो phone की price है, वो शाबशाद काफी कम करके launch करेगा, क्या पता 9000, क्या पता 8000 के असपास, यह काम तो अच्छा नह phone, मतलब कौन सा phone तो यहाँ पर रिजलता है, एडल का वो cashback वाला offer, मेरा पहला 4G phone, carbon lava, lemon, पता नहीं क्या क्या चीज़ें, तो उसके अंदर शायद यह hike तो पहले से प्रिंस वाला सकती है, hike को देखके खुशी है कि यह एक Indian company है, जो बहुत अच्छे से grow कर रही है, लेकिन ATL का देखके दुख ही होता है कि यह एक Indian company है, जो लोगों को बेपूफ बना रही है, दोस्तों अगला update निकल क्या था है, फाइनली वो है, bitcoin की तरफ सिर्व यह, bitcoin जो है, वो 6000 डॉलर के भी नीचे पहुँच गया था, बात में थोड़ा सा bounce किया है, दूस्तों आगे वाप मतलब जो लोग कहते थे कि 20,000 के जब था, उस टेब बूल थे खरीद लो, खरीद लो, और जब चल रहा है भी 6000 पे तो बहुत ही एक, ऐसा है, डिसन भीया खरीदने के लिए अगर आपका mood कर रहा है ना, तो अगर पैसा बिल्कुल सरप्रस पड़ा है, कि मतलब देखना नह राज के अपडेट्स मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपने इस वीडियो पतरा के शेयर नहीं किया, तो लाइक बिल्दी शेयर भी कर दीजिये, चैनल को सब्सक्राइब करना बलकुली मत भूला, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी ह वीडियो लेके आता रहता हूँ विलाल के लिए ताई दोस्तों, जेहंद बन दे मातराम